नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
भाजपा ने Jharkhand के लिए जारी किया पंच प्रण, महिलाओं को इक्कीस सौ रुपये। भारतीय जनता पार्टी ने विधानसभा चुनाव से पहले अपने पंच प्रण की घोषणा की है। इसके लिए पार्टी ने शनिवार पाँच अक्टूबर को पाँच बजे का समय चुना। पंच प्रण के पहले प्रण में कहा गया है कि राज्य में भाजपा सरकार बनने पर गोगो दीदी योजना के तहत महिलाओं को प्रति माह इक्कीस सौ रुपये दिए जाएंगे। हर महीने की ग्यारह तारीख को यह राशि उनके बैंक अकाउंट में चली जाएगी। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसकी घोषणा की है। इसके साथ ही उन्होंने दूसरे प्रण में सभी परिवारों को पाँच सौ रुपये में एलपीजी सिलेंडर देने का संकल्प व्यक्त किया। बता दें, साल में दस सिलेंडर पाँच सौ रुपये में दिए जाएंगे, जबकि दो पर्व के अवसर पर दो सिलेंडर मुफ्त में दिए जाएंगे। तीसरे प्रण के तौर पर बाबूलाल मरांडी ने युवाओं के लिए पाँच साल में अट्ठाईस लाख सतासी हजार रोजगार के अवसर उपलब्ध कराने की बात कही है। उन्होंने कहा है कि भाजपा की सरकार बनने के पाँच साल के भीतर डेढ़ लाख सरकारी पदों पर भर्ती की प्रक्रिया पूरी कर ली जाएगी। इसके लिए एक नवंबर 2025 की समय सीमा तय की गई है। गोगो दीदी योजना के लिए भाजपा आज से फॉर्म भराएंगे। भाजपा कार्यकर्ता रविवार से लोगों के घरों में जाकर महिलाओं से गोगो दीदी योजना का फॉर्म भराएंगे। इस योजना के तहत राज्य में भाजपा सरकार बनने पर महिलाओं को प्रति माह इक्कीस सौ रुपये देने की बात कही गई है। अपने चुनाव घोषणा पत्र में भाजपा इसे शामिल कर रही है। शुक्रवार को प्रदेश भाजपा कार्यालय में इसके लिए सभी जिला अध्यक्षों और विधानसभा प्रभारी को इसके लिए ट्रेनिंग भी दी गई। फॉर्म भराने का काम बूथ स्तर से कार्यकर्ता करेंगे। बता दें, मंडल और जिला स्तर से फॉर्म भराए जाने की प्रक्रिया की निगरानी की जाएगी। विधानसभा चुनाव का पहला चरण प्रारंभ होने से पहले भाजपा की योजना हर घर तक पहुंचाकर फॉर्म भरा लेने की है। इस योजना के लिए भी न्यूनतम उम्र सीमा अठारह वर्ष रखी गई है। इस अभियान के जरिए भाजपा राज्य की महिला मतदाताओं तक पहुंचने का प्रयास कर रही है। बता दें, भाजपा के चुनाव प्रभारी और केंद्रीय कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि राज्य में भाजपा की सरकार बनने पर पहली कैबिनेट में गोगो दीदी योजना को स्वीकृति दी जाएगी। इसके लिए प्रति माह इक्कीस सौ रुपये की राशि दी जाएगी, जो सरकार बनने के पहले ही महीने से महिलाओं के अकाउंट में ट्रांसफर किए जाएंगे। सेविका सहायिकाओं की अनिश्चितकालीन हड़ताल शुरू। Jharkhand राज्य आंगनबाड़ी सेविका सहायिका संयुक्त संघर्ष मोर्चा की ओर से आहूत राज्यव्यापी अनिश्चितकालीन हड़ताल शनिवार से शुरू हुई है। पहले दिन जिले के विभिन्न प्रखंडों की हड़ताली सेविका सहायिकाएं गांधी मैदान पहुंचकर एक रैली निकाली है। इसका नेतृत्व Jharkhand राज्य आंगनबाड़ी सेविका सहायिका यूनियन के राज्य कोषाध्यक्ष लखन लाल मंडल व सीटू के चंडीदास पुरी ने किया है। लखन लाल मंडल व चंडीदास पुरी ने कहा है कि आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाओं ने अपनी मांगों को सरकार के साथ वार्ता के दौरान रखी थी। सरकार ने वादा भी किया था कि संवेदनशीलता के साथ उनकी मांगों को पूरी की जाएगी, लेकिन आज तक पूरी नहीं हुई। इस कारण पूरे राज्य की सेविका सहायिकाएं काफ़ी असंतुष्ट है। विवश होकर पाँच अक्टूबर से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर हैं। मौके पर कई सेविका सहायिकाएं मौजूद थी।
सीएम हेमंत ने कोल्हान को दिया 500 बेड वाली अस्पताल का तोहफा। cm Hemant Soren ने जमशेदपुर के बाबा तिलका मांझी मैदान में आयोजित कार्यक्रम में एमजीएम मेडिकल कॉलेज मानगो के नवनिर्मित भवन और 500 बेड ओपीडी सेवा का शुभारंभ किया है। इस दौरान cm Hemant Soren ने साकची स्थित डीएमएम पुस्तकालय के भवन और कदमा में कन्वेंशन सेंटर का भी उद्घाटन किया। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने डिमना में एमजीएम मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल के नवनिर्मित भवन तथा ओपीडी का विधिवत पूजा अर्चना कर उद्घाटन किया है। इस मौके पर उन्होंने कहा है कि इस नए बनने अस्पताल से कोल्हान के लोगों को फायदा होगा। cm Hemant Soren ने अपने संबोधन में कहा है कि मेरी सरकार दिसंबर 2019 में आई थी। मेरी सरकार का अस्तित्व के आने के कुछ ही महीने बाद पूरी दुनिया कोरोना की चपेट में आ गई। केंद्र सरकार ने अचानक से लॉकडाउन लगा दिया। पूरे देश को लोगों को कोरोना से सुरक्षित करने का काम Jharkhand ने किया। पूरे देश को ऑक्सीजन सप्लाई करने का काम भी Jharkhand ने किया है। चतरा चौकीदार बहाली का फिर से परीक्षा लेने की मांग। चतरा चौकीदार बहाली का रिजल्ट जारी होते ही चतरा में परीक्षा में असफल अभ्यर्थियों ने जमकर बवाल काटा है। अभ्यर्थियों का कहना है कि रिजल्ट बनाने में घोर अनियमितता बरती गई है। चतरा में चौकीदार की भर्ती के लिए परीक्षा परिणाम घोषित होने के बाद असफल छात्रों ने काफ़ी हंगामा किया है। बता दें, छात्रों का आरोप है कि एजेंटों के द्वारा कई बार पैसा लेकर आने और नंबर बढ़वाने को कहकर मिलने के लिए बुलाया गया। लेन देन के चक्कर में गरीब अभ्यर्थियों को दरकिनार कर दिया गया। उन्होंने कहा है कि अगर रिजल्ट बनाने में इतनी ही पारदर्शिता बरती गई है तो रिजल्ट के साथ अभ्यर्थियों का नंबर भी जारी करना चाहिए था। अभ्यर्थियों ने यहाँ तक कह डाला है कि एक गांव में एक ही परिवार के तीन से चार का इसमें रिजल्ट आया है। उन्होंने कहा है कि परीक्षा में पास अभ्यर्थियों को हमारे साथ बैठाया जाए, परीक्षा लिया जाए, देखते हैं कौन कितना नंबर लाता है। छात्रों ने बताया कि पलामू में रिजल्ट के साथ प्राप्तांक भी जारी किया गया है। अभ्यर्थियों ने सीधे तौर पर कहा है कि इस परीक्षा को रद्द कर दिया जाए और फिर से परीक्षा लिया जाए। अपने मान सम्मान के लिए महिलाएं संगठित होकर आवाज़ बुलंद करें, कल्पना सोरेन। झामुमो विधायक कल्पना सोरेन ने कहा है कि महिलाएं अपने मान सम्मान के लिए संगठित होकर आवाज़ बुलंद करें। cm Hemant Soren की सोच है कि राज्य की आधी आबादी को सशक्त बनाया जाए। इस कारण Jharkhand में सरकार बनते ही पहली कैबिनेट में आदिवासियों पर दर्ज किए गए दस हजार केस हटाए गए। सीएम आदिवासी भाई बहनों की आवाज़ को सशक्त करना चाहते हैं और इसी दिशा में निरंतर प्रयास है। वे शनिवार को तमाड़ में मैया सम्मान यात्रा कार्यक्रम में बोल रही थी। उन्होंने कहा है कि मैया सम्मान यात्रा के पहले चरण से बहुत कुछ सीखने को मिला। इससे पहले आज भगवान बिरसा मुंडा की जन्मस्थली उलिहातू से दक्षिणी छोटा नागपुर प्रमंडल में मैया सम्मान यात्रा का शुभारंभ किया गया। Jharkhand सरकार में मंत्री दीपिका पांडे सिंह, बेबी देवी और झामुमो विधायक कल्पना सोरेन ने भगवान बिरसा की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया है।
पंचतंत्र की कहानी बुनी जा रही सुप्रियो। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि यहाँ से कुछ दूर पर किसी की जमीन पर बना एक रेस्टोरेंट है, जहाँ पंचतंत्र की कहानी चल रही है, विक्रम बैताल की कहानी चल रही है। प्रपंच बीजेपी के नाम में दिख गया है। पंचतंत्र की कहानी में हमने बहुत प्रपंच देखे हैं। जब विक्रम बेताल की कहानी में बेताल कंधे पर बैठकर उड़ जाता है, पंचतंत्र की कहानी बुनी जा रही है। वह शनिवार को हरमू स्थित पार्टी के कार्यालय में पत्रकारों से बातचीत करते हुए बोल रहे थे। केंद्रीय महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि पाँच साल तक लोग राजनीतिक रूप में बेरोजगार हो गए थे। लोकतंत्र हर पाँच वर्षों में रोजगार देता है। किस्तों में जारी होगा घोषणा पत्र, सीरियल जैसे किस्तों में। हम भी बीजेपी के किस्त का इंतजार कर रहे थे कि कौन सा प्रपंच होगा। महिलाओं को तैंतीस फीसदी आरक्षण से शुरू हुआ। दो हज़ार ग्यारह के बाद सेंसस नहीं हुआ है। न नौ मन तेल होगा, न राधा नाचेगी। हमारी योजना अब भूत बनकर उनके पीछे है। गोगो योजना में इक्कीस सौ रुपये प्रति माह, संथाली में गोगो माँ को कहते हैं, इसको समझना पड़ रहा है। सबको आवास मतलब अबुआ आवास, हम रोजगार से जोड़ेंगे, उन्होंने कहा था। नक्सल प्रभावी राज्यों के साथ बैठक करेंगे शाह, सीएम हेमंत होंगे शामिल। केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह सात अक्टूबर को नई दिल्ली के विज्ञान भवन में वामपंथी उग्रवाद प्रभावित राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ समीक्षा बैठक करेंगे। बैठक में Jharkhand, आंध्र प्रदेश, बिहार, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, उड़ीसा, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री भाग लेंगे। साथ ही वामपंथी उग्रवादी प्रभावित क्षेत्रों में विकास कार्यों को गति देने में राज्यों का सहयोग कर रहे केंद्रीय मंत्रालयों के पाँच केंद्रीय मंत्री और उच्च अधिकारी भी बैठक में उपस्थित रहेंगे। इसके अलावा उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार, केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों और राज्यों के वरिष्ठ अधिकारी भी बैठक में भाग लेंगे। बता दें, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने वामपंथी उग्रवाद प्रभावित राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ इस तारीख की पिछली समीक्षा बैठक की अध्यक्षता छह अक्टूबर दो हज़ार तेईस को की थी। इस बैठक में गृह मंत्री ने वामपंथी उग्रवादियों को जड़ से खत्म करने के लिए व्यापक दिशा निर्देश दिए थे। बहनों से फर्जी फॉर्म भरवा बहला रही भाजपा, Hemant Soren. मुख्यमंत्री Hemant Soren भाजपा पर लगातार हमलावर हैं। शनिवार को उन्होंने कहा है कि भाजपा Jharkhand की बहनों से फर्जी फॉर्म भरवा रही है, उनकी सरकार बनी तो इक्कीस सौ रुपये देंगे। भाजपा वालों से पूछिए कि पूर्व के लोकसभा चुनाव में सभी के बैंक खाते में जो पंद्रह पंद्रह लाख रुपए भेजने का वादा किया था, वह राशि कितने लोगों को मिली है। उन्होंने कहा है कि हमने सबको पेंशन देने का काम किया, 200 यूनिट तक बिजली बिल भी माफ किया। सीएम जमशेदपुर के बालीगुमा में बाबा तिलका मांझी मैदान में जनसभा को संबोधित कर रहे थे। वहीं Hemant Soren ने कहा है कि व्यापारियों के साथ ही भाजपा ने छत्तीसगढ़ के जंगल बेच दिए, जंगल काटने का ठेका दे दिया, अब यहां आदिवासियों को विस्थापित किया जा रहा है।
Jharkhand के 22 लाख किसानों का 18वीं किस्त जारी। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि पीएम किसान योजना की 18वीं किस्त शनिवार को जारी कर दी गई है। पीएम किसान योजना की 18वीं किस्त प्रधानमंत्री ने महाराष्ट्र के वाशिम से जारी की है। योजना की 18वीं किस्त राज्य के लगभग बाईस लाख पचास हजार समेत देश के 9.4 करोड़ से अधिक किसानों को मिलेगा। बता दें, राज्य के किसानों को प्रत्यक्ष लाभ अंतरण के माध्यम से बिना किसी बिचौलिए के भागीदारी के लगभग 450 करोड़ रुपए उनके खाते में भेजे जाएंगे। कृषि विभाग के अनुसार किसानों को सोमवार तक यह राशि उनके खाते में चली जाएगी।